ओम हर गंगे हर गंगे हर गंगे प्रियदी व्यात्मन आप प्रियाग राज इस्थित दिभ्य भब्य कुम्भ की पावन द्रिवेडी संगम से मागंगा का दर्शन कर रहे हैं हर हर गंगे हर हर गंगे जय मागंगे जय मागंगे जय मागंगे हर हर गंगे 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 जय मागंगे प्रयागराज के त्रिवेडी संगम से आप मागंगा का दर्शन कर रहे हैं अब सिर्फ एक सप्ता है और यह दिप्य भव्यकुम्भ चार मार्च को महाशिवरात्री के साथ संपन्न हो जाएगा तो मैंने सोचा कि आपको भी जरा दर्शन करा दों आए उस दिव्य छटा का और मागंगा की उस पवित्र पावन पुर्जा का आप दर्शन करें और अपने जिवन को धन्य करें देवि सुरेश्वरी भगवति गंगे त्रिभुवन तारिडि तरल गरंगे आप सभी दिव्यात्मन का मंगल हो संजय मिश्राजी आप आनंदले आपके जीवन में भी मंगल हो मा गंगा की कृपा और अन्य लोग जो भी दर्शन कर रहे हैं सबका मंगल हो जो गंगा की निर्मल धारा है वह चरित्र को ही हम सभी सनातन धर्मियों के चरित्र को गुज्वल करे धवल करे हमारी जो विचार धारा है और पुनह एक बार अपने अभूत पुर्व गवरों को भारत उपलब्ध हो यह कामना करता हूँ विशेश रुप से आज मैं प्रार्थना कर रहा हूँ सर्वच्य नियाले में आज से स्री रामलला के भव्य मंदिर के निर्मान हे तू जो याचिका है सुप्रिम कोट में उसकी सुनवाई प्रारंभ हो रही है मैं दो दिन अजुध्या में भी था और अब पुनह यहीं प्रार्थना वर संकल्ब करना है प्रते सनातन धर्मी को कि यह त्रिवेडी का जो संगम है यह जो पतित पावनी त्रेलोक के तिन लोकों की से पार दिलाने वाली यह जो गंगा मा है उसकी उर्जा संग्चरित हो और वह तिव्य भव्य मंदिर स्री मरजादा पुर्शोत्नम भगवान स्री राम का बने इसके निमित जो भी वैधिक बाधाये हैं महराश्री दंडी स्वामी अध्युतिय को भी नमो नाराण और आप का भी अभिनंदन तो ये त्रिवेणी के पावन संगम से और जहां कहीं भी हो मैं विशेश रुप से आज अवाहन करता हूँ कि जो स्री राम लला का जो मंदिर निर्मान का जो संकल्प है और वह एक मंदिर मात्र नहीं है जैसा कि मैंने वहाँ पर अजोध्या में भी दो दिनों दर्शन के समय जिस प्रकार से मैंने हुंकार भरी और साथ साथ में सैकड़ों लोग जुट जाते थे यहाँ आत्म विश्वास इस सनातन धर्म के अपने पुनरबाव हो अपने उस प्राचीन गवरों को एक बार उस खंडित एक मंदिर नहीं हुआ है मर्यादा पुर्शोतम तो ब्रह्मान के कणकण में है लेकिन हमारा अस्तित्व सनातन धर्म का जो अस्तित है सनातन धर्म के जो साश्वत प्रतिकचिन है उन पर जो उनके आधार अस्तम उसके किंद्र बिंदु जो मर्यादा पुर्शोतम है उस पर आकर्मन हुआ और उसका अ प्रार्थना भी करें परंतु अगर बलिदान की अवशक्ता हो किस बलिदान के वर्शारीरिक ही नहीं होता है यग्य करें आहूती करें कि मर्यादा पुरशत्म भगवान स्री राम का मंदिर अब उसमें विलंब नहीं हो बहुत दिन हो गया परम धरम संसद में कुम्ह में परम पुज्य स्वामी संकराचार्ज स्वरूपा नंद जी ने जो अवाहन किया था और 21 को जो वहाँ पर सिला पुजन का और भव्य मंदिर के निर्मान का तो जैसा कि आप जानते हैं आतंकवादी हमला हुआ उसके पश्चात जो राश्र में एक दुसरी प्रकार की उर्या और महावल बना हुआ है तो उसके निमित पुज्य संकराचारजी ने इस कारज करम को टाल दिया मेरा भी जाने का भी विचार था और बनारस तो गया भी था मैंने सोचा था कि महराश्री का दर्सन करूँगा वही पर थे लेकिन अचानक किसी कारण बस एक दो दिन ही रूख करके मुझे जुद्या जाना पड़ा तो ये जो संकल्प है यह संकल्प प्रतेक सनातन धर्मी को अपने अंदर हम किसी के बिरोध में नहीं है हम किसी का सोशन नहीं चाहते हैं परंतु हमारे अस्तित्व पर यहीं प्रधार हजार वर्शों से हो रहा है हम अब ये बर्दास नहीं करेंगे यह स्विकार यह नहीं है क्योंकि कुछ लोगों को हमारी सनातन धर्म की और हमारी वैदिक संस्कृती को नीचा दिका कर उस पर प्रहार करके उसकी कूवियक्या कुदृष्टी कुद्रक के द इसलिए मैं आप सब का आवाहन करता हूँ कि प्रतेक सनातन धर्मी यह संकल्प करे और इसके निवित जो भी अनुशान हो सकता है यह मर्यादा पुर्शोतम उस उर्या के प्रतीक हैं जैसा कि वो स्वामी तुलसी धास ने स्रीराम चरित मानस में कहा सियराम मय सब जग जानी करऊ प्रणाम जोर जुग पानी मर्यादा पुर्शोतम स्रीराम के वल दसरत नंदन नहीं है त्रेता जुग में आए और चले गए वहीं नहीं है वो वैदिक संस्कृति ने जो सत्चित आनंद परिभाशित किया उपनिश्दों ने जिस ब्रह्म को शाश्वत अखंड अद्वय अविनाशी परब्रह्म परमात्मन को कहा उसके प्रतीक हैं उसके अवतार हैं इसी तत्व को गोश्वामी तुलशिदास ने स्रीराम चरितमानस में कहा हमारे सनातन धर्म के उस प्रतीक को खंडित किया गया 600 वर्स पुर्व और उसे पुनरस्थापित करना है आप विश्वास न करेंगे मैं दो-तीन दिन जब अजुध्या में था परसों आया तो जब अंदर जाता था मेरे अंदर कोई सोच के नहीं गया था लेकिन इस प्रकार से मैं हुंकार करना प्रारम्ब किया ततकार अंदर में ही और अज्जारों के संख्या में वहाँ पर पारा मिलिटरी फोर्सिस थे और साथ में लोग भी हुंकार भरने लगे जैश्री राम का जैघोश करने लगे और संकल्ब भी किया कि अब चाहे राजनेतिक हो वैधिक हो जिस किसी भी प्रगार की बाधा को हम स्विकार नहीं कर रहे हैं धर्ज की अब सिमाएं पार हो चुकी हैं अब आजसे प्रारंब हो रहा है सरवच्चे नियाले में जो सुनवाई मर्यादा पुर्शतम स्रीराम के भव्य मंद्र की उसकी तारकिक प्रणती मैं उमीद करता हूँ प्रार्थना करता हूँ वैसे विरोधी पक्ष हैं वो कोशिश करेंगे कि चुनाव तक किसी ने किसी प्रकार से रोक दिया जाए कितना सफल होते हैं मुझे मालूम नहीं कहना क्योंकि मैं सुप्रिम कोट को जानता हूँ मैं दस वर्स मैं विविन्द सरकारों के विरुध लड़ता रहा सचिदानंद सन्यासी होने से पुर्व तो टेकनिकल ग्राउंड पर हो सकता है रोकने की कोशिश करें सुनवाई लेकिन जो सनातन धर्मियों का संकल्प है वह अगर प्रगाड हो जाए तो कोई रोकने की हिम्मत नहीं करेगा क्योंकि सनातन धर्मी ही अपने तुक्छनित स्वार्थ के लिए इस देश पर भवानी भारती पर अपने आधार अस्तंभों पर सनातन धर्म के प्रतिकों पर भी जो प्रहार करने वाले हैं उनको भी भोट देती रहे हैं उन्हें अपना मिरजाफरों और जैचंदों का भी काल खंड रहा है और आज जो पाकिस्तान की और से हमला हो रहा है यह इतना तुक्ष जिसे अपने बेगिंग बॉल जिसे बोलते हैं भी का कोटोरा दुनिया में लेकर के फिरते रहता है वह हमें चुनवती दे रहा हमारे सेनिकों को सहीद क कर रहा है वो इसलिए कर रहा है कि इस देश को चुनवती देने की पाकिस्तान या किसी बाहरी शक्ति के वह सत्ता नहीं है इस देश में जैचंदों और मिरजाफरों की एक बहुत बड़ी कौम जो है हमारे अकडिमिया में यूनिवर्सिटी में टॉपरेटर यूनिवर्सि में यह जादवपर यूनिवर्सिटी कलकता की जवाहलाल नहरू विश्विद्याल है दिली का और मीडिया हाउसेज में और अकडिमिया में पिछले सत्तर वर्षों तक देश आजाद होने के बाद जो लेफ्टिस्ट आइडियोलोजी का इतना विक्षिप्तता और प्रगा रिफ है हम किसी पर प्रहार करना किका का शोशन करना हमारा धर्म नहीं जो आधार अस्तंब है लेकिन जो शोशक प्रहार आक्र्म्नकारी आत्तदा आशुरी शक्तियां जिसे घ्नधारे से भी ज्यादा हो गये जो अहिंसा परद्हरंौं का कुठ अर्ध सत्य पृस्तुत किया गया हो आध्य। अहिंसा परमधर्म है, परंतु धर्म की रक्षा के लिए, सत्य की रक्षा के लिए, न्याय की रक्षा के लिए की गई हिंसा, अहिंसा से बड़ा धर्म है, ये प्रतीक सनातन धर्मी को जानना अवश्यक है, नहीं तो नपुन सकता आ गई है विचार धारा में, हमारे दीन प् आक्रमण करते रहे हैं इस भारत माता के टुकडे टुकडे भी हो गए और हम कब तक अपसाहते रहेंगे हमारे दिल्ली के नाक पर मैं 35 वर्सों से दिल्ली में रहा हूँ अब विश्व सनी है जवारला नहरु विश्व विद्याले में भारत तेड़े टुकडे होंगे विश में कहीं भी घटना किसी राष्ट के अंदर घटती दीन धाड़े ये लोग जनता के दौरा मार दिये गए रहते लेकिन सहिशुर्ता इतनी विकृत स्वरूप में इस देश में प्रगाठता में अपने घर कर गई है कि आपको जब आप देख रहें कल जम्मू कास्मीर की ज हमारे सैनिकों को मार रहा है अतंकवाद फ़ला रहा है लेकिन यहां से जब हम प्रहार करना चाहते हैं उसको जबाब देना चाहते हैं तो इसी देश में मीडिया में भी बहुत बड़ा एक वर्ग है वी बुद्ध जीवियों का भी एक बड़ा बर्ग है वो बोलता है नही युद्ध नहीं करना चाहिए जब मुकास्मिर की मुख्यमंत्री बोल रही है जो गमार और अपढ़ लोग है वो जुद्ध करते हैं जिस धर्म से वो आती है जिस संस्कृति को वो आतंकवाद की संस्कृति है वो हमें अहिसा का पाठ पढ़ा रही है लेकिन यह उसका पहल हिंद महासागर में इसका परिमार्जन कर देजिए विसर्जित कर देजिए और हम किसी को पर आक्रमन नहीं करना चाहते हम किसी का शोषण नहीं करना चाहते किसी के भुभाग पर भी अधिकरना नहीं करना चाहते लेकिन हमारे आधर्शों हमारे प्रतिकों हमारे भारती पर जो भी आक्रमण होगा तो इट का जवाब पत्थर से कहना नहीं अब देना भी होगा और जिस दिन विश्व यह देख लेगा कि भारत यह कर रहा है तो आपकी जो GDP है और जो आर्थिक वाइभव भी है नपुंसक के साथ मानव इतिहास में सबसे एक सास्वत सुत् नपुंसक को कोई पसंद नहीं करता है चाहे आपकी संतान भी हो पती हो पतनी हो प्रेशी हो या राजा हो या प्रजा हो नपुंसक्ता को कोई पसंद नहीं करता है और जिस नपुंसक्ता को हम हजार वर्सों से उपलब्द हुए हैं विश्व के कई देश तो इस विशाल बाइभव जो भवानी भारती का है वास्चर्ज करते हैं जो कभी विश्व का इतना बाइभव सा मराज्य था भारत उसके ये उत्तराधिकारी इतने नपुसक्ता को कैसे उपलब्ध हो गए कि ये जिसे खाने का ठीकाना नहीं पाकिस्तान जैसा आतंकवादी देश प्रती द यह पावंत्रिमेडी संगम प्र्यागराज से मैं यहीं संकल्प करता हूँ और मैं पिछले देड़ मैने से जादा कुमप्रारम होने से पहले ही कोई मैं प्रमन सन्यासी हूँ हमालय में रहता हूँ किसी अनुष्ठान की मुझे आवश्यक्ता नहीं है करता भी नहीं हूँ गई युद्या भी गया बनारस भी गया यहां भी आए किसी अनुष्ठान के लिए नहीं हो पर्मण सन्यासि तो सब से सब कृट कृट हो जाता है लेकिन यह जो राश्ट है यह जो भवानी भारती है उसकी जो दिव्युर्जा मेरे रगमे प्रवाहित हो रही है उसका खर मैं अब आपसे यही कामना करता हूँ पुरे भारत में यह नई उर्जा का संचार हो सनातन धर्म पुला एक बार उस परम बैभाव को उपलब्ध हो और आत्म सम्मान कोई भी समाज, कोई भी संसुकृति, कोई भी सभ्यता, कोई भी व्यवस्था जिसके नागरिक, जिसके सदस्य आत्म सम्मान जिन में न हो उसके प्रगति की कोई संभावना नहीं है आत्म सम्मान वह उर्जा है जो आपको परम्मईभव को ले जाती है काशिव शुनात में अब इतना क्रोध आर जब भी मैं जाता हूं मतुरा या काशिव वापी मस्चिद महां दिखाई पड़ती है यह हमारे the symbols of shame these all these symbols of shame need to be demolished forever wipe out क्योंकि यह अपमान के ग्रिणा के आक्रमन के आतंकवाद के प्रतीक हैं जिसे आज आतंकवाद कह रहे हैं यहां आतंकवाद साथ सव वर्ष प्रारम हो गया था और विशेश रूप से अवरंग जेब ने बाबर ने इन लोग ने अपने आतंकवाद के द्वारा ही जो हमारे सिर्षस्त जो धर्म के प्रतीक चिन्हें पहले उनको पर प्रहार किया, उनको धस्त किया, हमारे आत्मसमान को धस्त किया, इसलिए जो राम मंदिर का जो बनना है, जो निर्मान होना है, वह किसी मंदिर का निर्मान है, आपके अंदर कुछ धस्त हो गया है, प्रतेक सनातन धर्मी के क्योंकि यह जो कुम्भ है जो दिब इक अमर्ट कुम्भ यह शरीर को कुम्भ वेदों ने कहा और इसके अंदर ही अमर्ट है अमर्ट का कुम्भ है यह प्रतीक के रूप में है और